Election expenditure monitoring key points for candidates. निर्वाचन व्यय लेखा अभ्यर्थियों हेतु मुख्य बिंदु। डिस्क्लेमर, यह Training मटेरियल केवल Election ऑफिशियल्स की Training के लिए है। इसे भारत निर्वाचन आयोग की गाइडलाइन के रूप में मान्य न किया जावे। किसी भी तरह की संशय की स्थिति में भारत निर्वाचन आयोग की गाइडलाइन, रूल्स, लॉज को ही मान्य किया जावे। Election एक्सपेंडिचर दो तरह के होते हैं, लीगल और इलीगल। लीगल एक्सपेंडिचर जो कि लिमिट के अंदर होंगे, इसमें public meeting, posters, banners, vehicles आदि पे खर्च होंगे। इलीगल एक्सपेंडिचर जैसे distribution of money, gift, liquor या फ्रीबीज जो हम इलेक्टर्स को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं उनको इन्फ्लुएंस करने के लिए, यह इलीगल एक्सपेंडिचर में होगा। इलीगल एक्सपेंडिचर के एग्जाम्पल्स और लीगल एक्सपेंडिचर के एग्जाम्पल्स आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। What is the ceiling of expenditure? Expenditure की सीमा क्या है? Parliamentary Elections के लिए जिन राज्यों में 2014 में सीमा 70 लाख थी वो 95 लाख हो गई है और जिन राज्यों में 54 लाख थी वह बढ़कर 75 लाख हो गई है। इसी प्रकार Assembly Elections में जिन राज्यों में सीमा 28 लाख थी वह बढ़ के 40 लाख हो गई है और जिन राज्यों में अधिकतम सीमा 20 लाख थी वह बढ़कर 28 लाख हो गई है। लीगल प्रोविजंस, लीगल प्रोविजंस। अब हम रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के डिफरेंट सेक्शंस को समझते हैं। सेक्शन टेन ए कहता है कि यदि कोई Candidate सही तरीके से Election एक्सपेंसेस को लॉन्च नहीं करता है या बनाता नहीं है तो आयोग उसे डेट ऑफ ऑर्डर से 3 वर्ष के लिए डिस्क्वालीफाई कर सकता है। सेक्शन 77(1 ये कहता है कि Candidate जो भी खर्च करेगा वो मैक्सिमम लिमिट के अंदर ही होगा। सेक्शन 77(1 का एक्सप्लेनेशन 1 कहता है कि पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर्स जो भी व्यय करेंगे वह पॉलिटिकल पार्टी के खर्चे में ही जुड़ेगा। एक्सप्लेनेशन 2 स्टार कैंपेनर्स के बारे में कहता है। सेक्शन 78 कहता है कि Candidate को डिस्ट्रिक्ट Election ऑफिसर के समक्ष date of declaration of result के 30 दिवस के भीतर अपना अकाउंट जमा करना होगा। सेक्शन 123 करप्ट प्रैक्टिसेस के बारे में कहता है। सेक्शन 127 ए कहता है कि यदि प्रिंटिंग ऑफ पैम्पलेट्स, पोस्टर्स, बैनर्स करना हो तो उसमें प्रिंटर और पब्लिशर का नाम होना आवश्यक है। अब हम कंडक्ट ऑफ Election रूल्स 1961 के डिफरेंट रूल्स को देखते हैं। रूल 86 ये particulars of account of Election expenses से संबंधित है। 87 कहता है कि डिस्ट्रिक्ट Election ऑफिसर Candidate को नोटिस जारी करेंगे ताकि वह अपने अकाउंट्स को इंस्पेक्ट करा सके। रूल 88 कहता है कि इंस्पेक्शन ऑफ अकाउंट के समय उसकी कॉपी भी ली जाएगी। रूल 89 कहता है कि डिस्ट्रिक्ट Election ऑफिसर आयोग को रिपोर्ट सबमिट करेंगे Candidate के अकाउंट्स के संबंध में। रूल 90 कहता है कि मैक्सिमम Election एक्सपेंसेस क्या होंगे। अब हम इंडियन पैनल कोड 1860 के डिफरेंट सेक्शंस को देखते हैं। सेक्शन 171 बी ब्राइबरी से संबंधित है। 171 C undue influence at an election है। Section 171 E punishment for bribery से संबंधित है। Section 171 F punishment for undue influence या इम्पर्सनेशन से संबंधित है। Section 171 H illegal payment जो कि Election में हो रहा है उससे संबंधित है। 171 I failure to keep election account से संबंधित है। Expenditure monitoring mechanism, separate bank account of the candidate. जिस दिनांक को Candidate नामांकन पत्र प्रस्तुत करना चाहता है उससे कम से कम एक दिवस पूर्व निर्वाचन व्यय के लिए अलग बैंक खाता खोला जाएगा। बैंक खाता राज्य में कहीं भी खोला जा सकता है। बैंक खाता सहकारी बैंकों या डाकघरों सहित किसी भी बैंक में खोला जा सकता है। इसे अभ्यर्थी और उसके निर्वाचन अभिकर्ता के संयुक्त नाम से भी खोला जा सकता है। यह बैंक खाता अभ्यर्थी द्वारा अपने पति या पत्नी या अन्य रिश्तेदारों के साथ संयुक्त रूप से नहीं खोला जा सकता यदि वे अभ्यर्थी के निर्वाचन अभिकर्ता नहीं हैं। नॉमिनेशन प्रस्तुत करते समय अभ्यर्थी को इस बैंक खाते का नंबर रिटर्निंग ऑफिसर को देना होता है। Candidate के सभी निर्वाचन व्यय इसी बैंक खाते से किए जावेंगे। यदि निर्वाचन हेतु नामांकन से पूर्व पृथक बैंक खाता नहीं खोला जाता है अथवा कोई राशि उक्त बैंक खाते में जमा कराए बिना व्यय की जाती है तो यह माना जाएगा कि अभ्यर्थी ने निर्धारित रीति से खाता संधारित नहीं किया है। अभ्यर्थी के विरुद्ध आरपी एक्ट 1951 के सेक्शन 10 ए के तहत कार्रवाई प्रारंभ की जा सकती है। निर्वाचन व्यय के लिए अभ्यर्थी अलग से एक अभिकर्ता नियुक्त कर सकता है। यदि निर्वाचन प्रक्रिया के दौरान किसी एक पार्टी को भुगतान रुपये दस हजार से अधिक का भुगतान करना हो तो अकाउंट पेई चेक द्वारा ही भुगतान किया जाएगा। निर्वाचन के परिणाम की घोषणा के 30 दिवस की सीमा के अंदर समस्त व्यय विवरण के साथ बैंक खाते की प्रति भी जमा करनी होगी। Candidate तीन तरह के रजिस्टर मेंटेन करते हैं: day to day account register, cash register और बैंक रजिस्टर।
Day to day account register में Candidate हर वो चीज़ लिखते हैं, उन्हें कहाँ से पैसा मिला और कहाँ वो पैसा खर्च कर रहे हैं, जैसे कि उस पॉलिटिकल पार्टी का नाम जिसने उन्हें खर्च किया है, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी उन्हें सपोर्ट कर रही है, और एसोसिएशन, ऑर्गेनाइजेशन, बॉडी जो उन्हें सपोर्ट कर रही हैं या इंडिविजुअल जो उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं, वो उनको पैसे भी देते हैं, आर्थिक सहायता देते हैं, तो उसकी जानकारी भी इस बैंक खाते में लिखी जाएगी। अभ्यर्थियों को नामांकन की दिनांक से पहले प्रचार सामग्री आदि की तैयारी सहित सभी व्ययों का भी हिसाब देना चाहिए, जो वास्तव में नामांकन के बाद की अवधि के दौरान निर्वाचन में उपयोग किए जाते हैं। Inspection of accounts of the candidate. अभ्यर्थियों को एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर के समक्ष तीन बार निरीक्षण के लिए अपना लेखा प्रस्तुत करना होगा। Day to day account register आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। कैश रजिस्टर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। बैंक रजिस्टर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। असिस्टेंट एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर द्वारा शेडो ऑब्जर्वेशन रजिस्टर और फोल्डर ऑफ एविडेंस मेंटेन किया जाता है। Accounting team accounting team shadow observation register तैयार करेगी और एविडेंस ऑफ फोल्डर में वीडियो या सीडी को एविडेंस के रूप में सावधानी पूर्वक रखेगी। विभिन्न टीमों द्वारा प्रतिवेदित शेडो ऑब्जर्वेशन रजिस्टर में प्रत्येक मद, जैसे कि प्रमुख जनसभा या रैलियों के सामने अभ्यर्थी द्वारा किए गए प्रमुख व्ययों तदनुरूप अधिसूचित दरों पर किए गए व्यय को दर्ज करेगी और प्रत्येक अभ्यर्थी के लिए इन कार्यक्रमों के कुल व्यय की गणना करेगी। Account for election expenses when a star campaigner holds a rally. यदि अभ्यर्थी या उनका निर्वाचन अभिकर्ता सार्वजनिक रैली या बैठक के आयोजन में स्टार प्रचारक के साथ मंच साझा करता है, तो स्टार प्रचारक की यात्रा व्यय के अलावा उस रैली पर होने वाला पूरा व्यय अभ्यर्थी के खाते में जोड़ा जाएगा। भले ही अभ्यर्थी मंच पर मौजूद ना हो, लेकिन सार्वजनिक रैली स्थल पर अभ्यर्थी के नाम या अभ्यर्थी की तस्वीरों वाले बैनर, पोस्टर प्रदर्शित किए जाते हैं या रैली के दौरान स्टार प्रचारक द्वारा अभ्यर्थी के नाम का उल्लेख किया जाता है, तो स्टार प्रचारक के यात्रा व्यय के अलावा उस रैली बैठक में होने वाला पूरा खर्च अभ्यर्थी के निर्वाचन व्यय में जोड़ा जाएगा। यदि रैली या बैठक में एक से अधिक अभ्यर्थी मंच साझा कर रहे हैं या उनके नाम के बैनर या पोस्टर लगे हैं, तो ऐसी रैली या बैठक पर होने वाला व्यय को ऐसे सभी अभ्यर्थियों के बीच समान रूप से विभाजित किया जाना चाहिए और उनके संबंधित खाते में जोड़ा जाना चाहिए।
Number of vehicles used for campaign. निर्वाचन प्रचार के लिए अभ्यर्थी द्वारा उपयोग किए जाने वाले वाहनों की संख्या पर कोई सीमा नहीं है। अनुमति प्राप्त करने के लिए अभ्यर्थी को ऐसे वाहनों और उन क्षेत्रों का विवरण देना होगा जहां इनका उपयोग प्रचार के लिए किया जाएगा। परमिट की मूल प्रति वाहन की विंड स्क्रीन पर प्रदर्शित की जावेगी। अभ्यर्थी को अनुमति प्राप्त वाहनों पर किए गए व्यय को अपने दैनिक लेखा रजिस्टर में रखना होगा। Travel expenditure on star campaigners. Star campaigners द्वारा हवाई यात्रा या किसी अन्य माध्यम से किया गया व्यय राजनीतिक दल के व्यय में लिया जाएगा। इस प्रकार के व्यय अभ्यर्थी के व्यय में शामिल नहीं होंगे। यदि सुरक्षा गार्ड, मेडिकल अटेंडेंट या मीडिया का कोई भी प्रतिनिधि या कोई अन्य व्यक्ति जो संबंधित निर्वाचन क्षेत्र में अभ्यर्थी नहीं है, स्टार प्रचारक के साथ यात्रा करता है, तो यात्रा व्यय पूरा का पूरा राजनीतिक दल के लेखे में माना जाएगा, बशर्ते कि उक्त सदस्य किसी भी अभ्यर्थी के निर्वाचन प्रचार में कोई भूमिका न निभाए। यदि स्टार प्रचारक के साथ परिवहन साझा करने वाला ऐसा कोई व्यक्ति किसी भी तरह से अभ्यर्थी के लिए निर्वाचन प्रचार में कोई भूमिका निभाता है, या यदि कोई अभ्यर्थी ऐसे स्टार प्रचारक के साथ वाहन, विमान या हेलीकॉप्टर में यात्रा करता है, तो यात्रा का 50% व्यय ऐसे उम्मीदवारों में साझा किया जाएगा। Persons having Z plus security. निर्वाचन प्रचार के दौरान गैर आधिकारिक उद्देश्यों के लिए उपयोग किए जाने वाले जेड प्लस सुरक्षा प्राप्त व्यक्तियों द्वारा राज्य के स्वामित्व वाले एक बुलेट प्रूफ वाहन को चलाने की लागत संबंधित व्यक्ति द्वारा वहन की जाएगी। यदि दौरा करने वाला राजनीतिक पदाधिकारी स्टार प्रचारक है तो व्यय पार्टी के लेखे में जोड़ा जाएगा। यदि स्टार प्रचारक अभ्यर्थी है तो निर्वाचन क्षेत्र में वाहन की प्रोपल्शन लागत उसके निर्वाचन व्यय में जोड़ी जाएगी। यदि सुरक्षा प्राप्त पार्टी पदाधिकारी स्टार प्रचारक नहीं है और वह अभ्यर्थी के लिए प्रचार करता है तो ऐसे प्रचार के लिए उपयोग किए जाने वाले सुरक्षा वाहन को चलाने की लागत अभ्यर्थी के खाते में जोड़ी जाएगी। Expenditure on construction of barricades and rostrums. किसी सार्वजनिक रैली, बैठक जहां कोई स्टार प्रचारक भाग ले रहा हो के लिए सुरक्षा कारणों से शासकीय एजेंसियों या किसी निजी एजेंसी द्वारा किए गए बैरिकेड्स, रोस्ट्रम आदि के निर्माण पर किए गए व्यय को उस अभ्यर्थी के लेखे में जोड़ा जाएगा जिसके निर्वाचन क्षेत्र में रैली या बैठक हो रही हो।
यदि उस समय मंच पर कई अभ्यर्थी उपस्थित होते हैं तो व्यय उन अभ्यर्थियों के मध्य समान रूप से विभाजित किया जाएगा। डिस्ट्रिक्ट एक्सपेंडिचर मॉनिटरिंग कमेटी, इस कमेटी के अध्यक्ष एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर होंगे और इसके सदस्य होंगे district election officer, deputy DO या ईएमसी के इंचार्ज। अकाउंट रिकंसिलेशन की मीटिंग परिणाम की घोषणा के 26वें दिन जिला निर्वाचन अधिकारी द्वारा आहूत की जावेगी। अभ्यर्थी को उसके निर्वाचन व्यय की कम बताई गई राशि यदि कोई हो का समाधान करने का एक और अवसर प्रदान किया जाएगा। परिणाम की घोषणा के 26वें दिन जिला निर्वाचन अधिकारी द्वारा अकाउंट रिकंसिलेशन की मीटिंग बुलाई जाएगी। अभ्यर्थी को उसके निर्वाचन व्यय की कम बताई गई राशि यदि कोई हो तो का समाधान करने के लिए एक और अवसर दिया जाएगा। यदि निर्वाचन प्रक्रिया के दौरान अभ्यर्थियों को मदों की न्यूनोक्ति के संबंध में कोई नोटिस जारी नहीं किया गया था तो डिस्ट्रिक्ट Election ऑफिसर को अभ्यर्थी का उत्तर प्राप्त करने के लिए परिणाम घोषित होने के पंद्रह दिवस के भीतर पत्र या नोटिस जारी करना होगा। बैठक में विचार किए जाने वाले दोनों पत्र और प्रत्युत्तर को डीईएमसी के रिकॉर्ड किए गए विचारों के साथ आयोग को सूचित किया जाएगा। डिस्ट्रिक्ट एक्सपेंडिचर मॉनिटरिंग कमेटी लेखों की जांच करेगी और जहां मतभेदों को सुलझाया नहीं जा सका कारण बताते हुए बहत्तर घंटे की अवधि में आदेश पारित करेगी और उसी दिवस Candidate या उसके एजेंट को इसकी तामील कराएगी। यदि candidate district expenditure monitoring committee के आदेश से सहमत है तो वह इसे अपने अंतिम लेखा में शामिल कर सकता है। यदि अभ्यर्थी ने बैठक से पहले ही अपना व्यय लेखा प्रस्तुत कर दिया है तो वह परिणाम घोषित होने के तीस दिवसों की अवधि के भीतर लेखे को संशोधित कर सकता है। स्क्रूटनी ऑफ अकाउंट्स, लेखों की संवीक्षा। अभ्यर्थियों से अंतिम लेखा प्राप्त होने के बाद डिस्ट्रिक्ट एक्सपेंडिचर मॉनिटरिंग कमेटी द्वारा इसकी जांच की जाएगी। यदि अभ्यर्थी डिस्ट्रिक्ट एक्सपेंडिचर मॉनिटरिंग कमेटी के आदेश से सहमत नहीं है तो वह जिला निर्वाचन अधिकारी को एक पत्र के माध्यम से असहमति के कारणों के साथ अपना अंतिम विवरण दर्ज करा सकता है या प्रस्तुत कर सकता है। असहमति के ऐसे मामलों में जिला निर्वाचन अधिकारी स्क्रूटनी रिपोर्ट या डिस्ट्रिक्ट एक्सपेंडिचर मॉनिटरिंग कमेटी की रिपोर्ट प्रासंगिक दस्तावेजों, लेखा रजिस्टर, नोटिस, प्रत्युत्तर की सभी प्रमाणित प्रतियों के साथ आवश्यक कार्रवाई के लिए मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को अग्रेषित करेंगे।
Register of day to day account. प्रत्येक Candidate द्वारा व्यय लेखा तैयार किया जाएगा और अधिसूचित तारीखों पर निरीक्षण के लिए एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर या किसी अन्य अधिकृत व्यक्ति के समक्ष बैंक पासबुक के साथ रजिस्टरों को प्रस्तुत किया जाएगा। यदि किसी विसंगति को इंगित किया जाता है तो Candidate को निर्धारित समय के भीतर इसे दूर करना होगा। कोई भी व्यक्ति इनकी फोटोकॉपी चाहता है तो रुपए एक प्रति पृष्ठ के भुगतान पर प्राप्त कर सकता है। डमी कैंडिडेट्स। यदि किसी निर्दलीय अभ्यर्थी या किसी अन्य अभ्यर्थी को अनुमति प्राप्त वाहन में किसी अन्य अभ्यर्थी की प्रचार सामग्री ले जाते हुए या प्रचार के लिए उपयोग किए जाते पाया गया तो वाहन की अनुमति वापस ले ली जाएगी। उन डमी कैंडिडेट्स के खिलाफ आईपीसी 1860 की धारा 171 एच के तहत केस दर्ज किया जाएगा। अभ्यर्थी की अनुमति के बिना किसी भी तरह से खर्च बढ़ाना धारा 171 एच के तहत अपराध है। सेक्शन 171 एच कहता है, किसी अभ्यर्थी से लिखित अनुमति के बिना सार्वजनिक बैठक या किसी भी विज्ञापन, परिपत्र या प्रकाशन या किसी भी अन्य तरीके से ऐसे अभ्यर्थी के निर्वाचन को बढ़ावा देने या खरीदने के उद्देश्य से व्यय करना या अधिकृत करना, यदि ऐसा किया जाता है तो पाँच सौ रुपये तक के दंड का जुर्माना हो सकता है। रिटर्निंग ऑफिसर या ऑब्जर्वर को उस Candidate को नोटिस जारी करना होगा जिसके पक्ष में डमी Candidate कार्य करता पाया गया और उसे डमी Candidate द्वारा किए गए व्यय को अपने चुनावी व्यय में शामिल करने के लिए कहा जाना चाहिए। प्रत्येक Candidate को एक्सपेंडिचर मॉनिटरिंग कंपेंडियम की एक प्रति और निर्वाचन व्यय की वस्तुओं की दरों की अधिसूचना भी उपलब्ध कराई जाएगी। स्थानीय या राष्ट्रीय दैनिक पत्रिकाओं अंग्रेजी या क्षेत्रीय भाषा में विज्ञापन के लिए डीएवीपी, डीपीआईआर की दरों को भी अभ्यर्थियों को बताया जाएगा। रिटर्निंग ऑफिसर कैंडिडेट्स को नियमों के तहत आवश्यक वाहनों, सार्वजनिक बैठकों आदि के लिए अनुमति पत्र जारी करेंगे। प्रचार अवधि के दौरान एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर द्वारा लेखों के निरीक्षण के लिए तिथियों को अधिसूचित किया जाएगा और एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर की सलाह के अनुसार अवलोकन के दौरान Candidate के व्यय लेखा रजिस्टर और छाया रजिस्टर के बीच किसी भी विसंगति को स्पष्ट करने के लिए Candidate को नोटिस जारी किया जाएगा। एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर द्वारा सुझाए गए व्यय या लेखा में चूक करने वाले Candidate को नोटिस जारी करेंगे। यह भी सुनिश्चित करेंगे कि एफएसटी और एसएसटी द्वारा जब्ती किए जाने के बाद एफआईआर या शिकायत तुरंत दर्ज की जावे। अभ्यर्थियों को परिणाम की घोषणा के 30 दिवस के भीतर निर्वाचन व्यय के रजिस्टर के साथ अपने निर्वाचन व्यय का लेखा जोखा जिला निर्वाचन अधिकारी के पास जमा करना होता है।
अभ्यर्थियों को परिणाम की घोषणा के 30 दिवस के भीतर निर्वाचन व्यय के रजिस्टर के साथ अपने निर्वाचन व्यय का लेखा जोखा जिला निर्वाचन अधिकारी के पास जमा करना होता है। इस लेखे के साथ जो अन्य डॉक्यूमेंट जमा करने होंगे, वह आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर या एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर के परामर्श से रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा नामित एक वरिष्ठ अधिकारी द्वारा सभी Candidate के व्यय लेखा रजिस्टर के निरीक्षण के लिए एक शेड्यूल तैयार किया जाएगा। अभ्यर्थी या उनके निर्वाचन अभिकर्ता या अधिकृत व्यक्ति के माध्यम से प्रचार की अवधि के दौरान कम से कम तीन बार निरीक्षण के लिए एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर या नामित अधिकारी के समक्ष रजिस्टर को प्रस्तुत करना आवश्यक होगा। दो निरीक्षणों के बीच कम से कम तीन दिवस का अंतर होना चाहिए। इस निरीक्षण कार्यक्रम को प्रेस के माध्यम से व्यापक प्रचार प्रसार किया जाना चाहिए। निरीक्षण का समय प्रातः दस बजे से साय पाँच बजे के मध्य हो सकता है। निरीक्षण कार्य शाम सात बजे से पहले पूरा कर लेना चाहिए। निरीक्षण कार्य या तो रिटर्निंग ऑफिसर के कार्यालय कक्ष में या किसी अन्य कक्ष में किया जा सकता है। अंतिम निरीक्षण निर्वाचन दिवस से तीन दिवस के पूर्व नहीं होना चाहिए। निर्वाचन प्रक्रिया के दौरान प्रत्येक निरीक्षण के बाद अभ्यर्थी के दिन प्रतिदिन के लेखा रजिस्टर को निरीक्षण की दिनांक तक स्कैन किया जाएगा और जिला निर्वाचन अधिकारी के पोर्टल पर अपलोड किया जाएगा। वह रिटर्निंग ऑफिसर के नोटिस बोर्ड पर भी लगाया जाएगा। यदि निरीक्षण तिथि पर Candidate द्वारा निर्वाचन व्यय लेखा रजिस्टर प्रस्तुत नहीं किया जाता है तो रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा लिखित रूप में Candidate को नोटिस जारी किया जाएगा। Candidate को सूचित किया जाएगा कि यदि वह फिर से निरीक्षण दिवस पर व्यय लेखा रजिस्टर प्रस्तुत करने में विफल रहता है तो यह माना जाएगा कि वह दिन प्रतिदिन के व्यय लेखा को रखने में विफल है। Candidate को सूचित किया जाएगा कि निर्वाचन व्यय का दिन प्रतिदिन का लेखा रखना आरपी एक्ट 1951 के सेक्शन 77 के तहत आवश्यक है। सेक्शन 77 कहता है, प्रत्येक अभ्यर्थी निर्वाचन के संबंध में सभी व्ययों का सही तरीके से हिसाब रखेगा। इस नोटिस को व्यापक संभव प्रचार किया जाएगा और रिटर्निंग ऑफिसर के नोटिस बोर्ड पर एक प्रति प्रदर्शित की जाएगी। यदि नोटिस के बावजूद Candidate निरीक्षण के लिए व्यय लेखा रजिस्टर को प्रस्तुत करने में विफल रहता है तो आईपीसी की धारा 171 आई के तहत ये शिकायत सक्षम न्यायालय में दायर की जा सकती है।
सेक्शन 171 आई के अनुसार निर्वाचन व्यय लेखा रखने में विफलता होने पर पाँच सौ रुपये तक का जुर्माना हो सकता है। इसके अलावा यदि Candidate नोटिस की प्राप्ति के तीन दिवसों के अंदर व्यय लेखा रजिस्टर को प्रस्तुत नहीं करता है तो निर्वाचन के दौरान वाहनों के उपयोग के लिए Candidate को दी गई अनुमति को वापस ले लिया जाएगा। वाहनों के उपयोग की अनुमति वापस लेने के बारे में एफएसटी और एसएसटी को सूचित किया जाएगा और रिटर्निंग ऑफिसर के नोटिस बोर्ड पर भी प्रदर्शित किया जाएगा। इस एजुकेशनल वीडियो में हमने Candidate के पॉइंट ऑफ व्यू से Election एक्सपेंडिचर को समझा। यदि आपके कोई डाउट है या आप क्लैरिफिकेशन चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिख रहे मेल के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। रूल्स एंड रेगुलेशंस के दूसरे वीडियो देखने के लिए स्क्रीन पर दिख रही वेबसाइट पर विजिट करें। Thank you, धन्यवाद।